दोस्तों स्वागत आप सभी का लेयर 3 एजुकेशन में और आज मैं आपके लिए फिर हिंदी का मोक टेस्ट लेकर आया हूँ तो पहला क्योशन आपके सामने लिखा हुआ है कि निम्न में से कौन सा विस्मयादी बोधक चिन है इन में से आपको बताना है कि विस्मयादी बोधक चिन कौन सा है तो सबसे पहले मैं आपको बता रहता हूँ कि कामता प्रसाद जी ने किस ने कामता प्रसाद ने कामता प्रसाद जी ने विराम जो चिन है कितने बता है 20 बता है कितने बता हैं कामता प्रसाद जी ने जो विराम चिन है वो 20 बता है पहला होता है ये 20 हैं ये कौन सा है इसको हम वो क्या बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं तो अब मैं आपको बताते हैं इसको हम बोलते हैं, हन्सपद या तूटी बोदक जिन्य किसे, तूटी बोदक जिन्य या हन्सपद जिन्य ये कहलाता है, ये वाला कुंसा कहलाता है, कुंसा, ये वाला है आपका अल्प विराम, ये इसे हम कहते हैं, अल्प विराम, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं, व विस्मयादी बोदक होता है कुन सा ये वाला विस्मयादी बोदक तो आप से पूछा विस्मयादी तो option नंबर सी और ये वाला कुन सा है ये वाला है योजक चिन ये होता है योजक चिन योजक चलिए अब मैं 20 ये आपको बता देता हूं सबसे पहले आता है पहले नंबर पर आता है एक तो पूर्ण विराम पूर्ण विराम आता है ये पहले नंबर पर ये से पूर्ण विराम दूसरा आता है अर्द विराम में एक बिंदी ऐसे होती है और एक ऐसा जिसे हम कहते हैं अर्द विराम अलप विराम में आता है छोटा सा डंडा ये इसे हम कहते हैं अलप व प्रस्ण वाचक आता है यह आता है प्रस्ण वाचक फिर आता है विस्मयादी बोदक इसे हम कहते हैं विस्मयादी बोदक कहते हैं डेश इससे थोड़ा सा बड़ा इसे हम कोश्टक यह को इस सबढ़ आ है और व यह यह नीचे लाएन हो थे ऊपर के बाद नीचे रेंग बाद कि ने नेचे लाई can a young कुछिन लोब चिन्द 9फों लोब चिन्द ने होता हैं यह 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 लोब चिन्牛ते हैं इसे नब लो चिन्ट каких टेएं और बता देते हैं इतने गए इतने तेरा मैंने आपको बता दीए हैं जाधातर यह उप विराम यह याँ पर और यह उप विराम पुणर यह छोटी यह फूनर रुक्ति इंग विवर्ण जिन्न यह यहां परीव्रण चिन योग चिन ये योग चिन तुल्यात सुचक चिन ये बराबर वाला जिसे हम कहते हैं तुल्यात सुचक चिन तेरियक चिन इसे हम तेरियक चिन कहते हैं समापती सुचक समापती सुचक ये फिर जीरो फिर ये फिर ये करके ये ये इसे हम कहते हैं समापती सुचक तो मैंने आपको बतादे, यह 20 जिन हैं कामता प्रसाज जिने बताएं इसे हम क्या कहते हैं? विसमैदी बोधर कहलाता है दूसरा question क्या लिखा हुआ है? दूसरा question लिखा हुआ है वाला प्रत्य, प्रत्य तो आप सभी को बताएं कि जो शब्द, किसी भी शब्द के पहले जुड़ता हैं उसे हम क्या कहते हैं? और अंत में जुड़ता हैं उसे हम क्या कहते हैं? बताइए पहले और अंत में जुड़ता हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो प्रत्य तो आप सभी को पताएं कि प्रत्य जो शब्द किसी भी शब्द के अंत में अंत में लगता हैं अंत प्रति धन आय का अर्थ भी बता जाते हैं प्रति धन आय होता है प्रत्य तो प्रति का अर्थ होता है साथ और अय का अर्थ होता है साथ में चलिए, तो प्रत्या ठीक है, प्रत्या कितने प्रकार के होता है प्रत्या आपके दो प्रकार के होते है क्रत प्रत्य और तदित प्रत्य इसमें पुछा है वाला प्रत्य तो बालपन नहीं होता है बाल पन, बाली नहीं होता है, बाला नहीं होता है, गाने वाला, गाने वाला, option आपका C आजाएगा, अगला क्योंचे, चिंतन्य का विलूम, चिंतन्य का चित, निर्चित, सचित, अचित तो चिंतन्य का चित नहीं होता है, निर्चित नहीं होता है, सचित नहीं होता है, चिंतनु का अगला बार बार कही गई उक्ति क्या कहलाती है। तो उसे हम कहते हैं पुनरुकति उससे हम यह वाला पुनरुकति, सही होना चाहिए dud पुनरुक्ति, बिल्कुल ये वाला पुनरुक्ति सही, बार बार कही गई उक्ति, पुनरुक्ति कहलाती हैं, तो सही वाला कौन सा हो जाएगा, option आपका भी वाला हो जाएगा, पाने पर आत को हाथ छुओ नहीं, नेनन के पग धोएं, नेनन के जलसे पग धोएं, इसे कौन स कुन सा अलंकार कहते हैं बताएं वेरी वेरी कुछले इससे हम कहते हैं अति-शुकती अलंकार कुन्सा अति-शुकती अलंकार चली अगला question पर बढ़ जाए अलंकार का अर्थ क्या होता है अगर आपसे पूछ ले कि अलंकार का अर्थ बताओ तो अलंकार का अर्थ होता है आपूशन या गेहना क्या होता है आपूशन या गेहना कावे की शोबा बढ़ाने वाले साधन को अलंकार केते हैं ठीक है अलंका कितने प्रकार के होते हैं अलंकार आपके तीन प्रकार के होते हैं शब्दालंकार अर्थालंकार और उभ्यालंकार शब्दालंकार अर्थालंकार उभ्यालंकार शब्दालंकार जहां शब्द की शोभा में व्रद्धी होती है अर्थ के करण बहुत होता है और शब्द वा अर शक्ति अलंकार शिलेश अलंकार शिलेश का अर्थ होता है क्या शिलेश का अर्थ होता है चिप का हुआ एक ही शब्द में अधिक अर्थ निकले चली जिसे हम कहते हैं शिलेश अलंकार अतिशोक्ति जहां किसी बात को वर्णन बड़ा चड़ा कर किया जता है वहां कौन सा अलंकार होता है वहां होता है अतिशोक्ति अलंकार अतिशोक्ति अलंकार का उधारन भी होगा कौन सा वो पड़ी अचानक नदी अपार घोड़ा के से उत्रे पार राणा ने सोचा इस पार तब तक चे तक था उस पार तो यह है अतिशोक्ति जहां किसी बात को बड़ा चड़ा कर वर्णन किया ज़द है जैसे हनुमान की पूँच में लगन पाई आग लंका सारी जल गई गई निसा जल पार ठीक है यह होता है अतिशोक्ति अलंकार रूपक अलंकार उसी रूपका होना जहां जहां उपमय और उपमान होता है और उपमा अलंकार उपमा अलंकार भी बता देते हैं भी उपमा अलंकार जहां उपमान के चारंग होते हैं उपमे उपमान साधांदर और वाचा चलिए सीस सही वर्तनी पूछाएं सीस का सुद्ध रूप कौन सा सीस सही है तो देखो ये सीस तो गलत हो जाएगा ये सीस गलत हो जाएगा सीस या तो A होगा या D होगा देख लेते हैं सीस option आपका D वाला बिल्कुल सही है ये सीस सही है सी यह वाला सी सरी है चली अगला क्योशन क्या लिखाओ है आपके सामने आडे हात लेना मतल्ब रहश्य कुलना मरने के करीब होना खरी खोटी सुनना किते ने गाउं में कि आज इसको लपेट लिया मतलब आडे हात ले लिया खरी खोटी सुना दी चली अगला क्योशन लर्निंग शब्द के लिए हिंदी लर्निंग का आर्थ क्या होता है लर्निंग अधिगम अधिगम होता है लर्निंग का आर्थ होता है अधिगम चांदी के परियावची आप सभी को पता है चांदी का परियावची होता है रजत रूपा रूपक चांदी का परियावची तो रूपक और एक और क्या होता है चंद्रहास चांदी का परियावची चंद्रहास चली अगला क्योशन कर मूसत नाचत नगर लखी हलधर को स्वांग हसी हसी गोपी फिर हसे मन हूपी एसी भाग में कौन सा रास है तो पहले तो रस किसे कहते हैं तो आप सभी को पता है कविता कहानी उपन्यास नाटा गादी को पढ़ते या सुनते समय श्रोताओं को जिसा आनंदी के अनुभोती होती है उसे हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं रस कितने प्रकार के होते हैं रस आपके आठ प्रकार के होते हैं ये किस ने कहा था भरत मुनिने रज के संक्या आठ मानी हैं नुवा कुन सा हैं नुवा आपका शांत रज हैं और दस्वा कुन सा हैं दस्वा आपका कुन सा हैं वासली और ग्यारवा हैं आपका भक्ति रज अब इनके इस्ताइभाव भी देख लेते हैं वासल्य रस का इस्ताई भाव होता है, वासल्य विश्यक रती, तो इसका वासल्य तो होगा नहीं, भक्ति रस का इस्ताई भाव क्या होता है, भक्ति अनुराग भक्ति रस का भक्ति होता है, शान्त होगा शान्त, शान्त रस, शान्त रस, हाश रस, कर मूसत नाचत नगन लखी हलदर को स्वांग हसी हसी गोपी फिर हसी हाँ हास इरश का स्थाई भाव होता है हाँ और ये गोपियां क्या कर नहीं है गोपियां हसरी है तो option आपका ये वाला आजएगा शांत रश का स्थाई भाव तो आप सबी को बता है शांत का इस्ताई भाव क्या होता है निर्वेद, इन सब के इस्ताई भाव आप अपन एक बार सारे में आपको बता देता हूं तो संगा रस का इस्ताइबा पूचे, तो संगा रस का इस्ताइबा होता है रती, हास्च रस का होता है हास, करुन रस का होता है शोग, वीर रस का होता है उत्सा, रोदर रस का होता है क्रोद, भयानक का होता है भय, विबस्च का होता है जुगुस्चा या ग्रणा, शांत रस का होता है निर्वेद, अद्बूत का होता है आश्चर, वासली का होता है वासली विश्यकरती और भक्ती रस का होता है भक्ती विश्यकरती, तो ये मैंने आज आज आपको 10 क्योशन के और क्योशन कराएं, आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब पर आप message कर सकते हैं जिनको daily Hindi की class नहीं मिलती है वो message कर सकते हैं इसके लावा आपको notes अविलेबल हैं जो Hindi grammar के तयारी करना चाता है उसके लिए आपकी मेराथन class भी रहेगी आज कल में एक दो दिन में तो जो नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकोन प्रेस करें हमसे जुड़ेना चाते हैं तो जरूर जुड़े वीडियो देखने के लिए धन्याइब